हेलो एवरीवन, मैं बिलाल एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel study with Bilal sir में। तो डियर स्टूडेंट, आज हम बात करने वाले हैं samajik sarokaar, और samajik sarokaar का आज का हमारा विषय है PM CARES FUND. जी हाँ, PM केयर्स फंड की स्थापना कब की गई थी दोस्तों? तो पीएम केयर्स फंड की स्थापना की गई थी 28 मार्च को। जी हाँ, 28 मार्च 2020, यानी जब भारत में कोरोना का पहला प्रकोप आया और लॉकडाउन के 4 दिन बाद ही हमने इस फंड की स्थापना करी माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा। और फंड की स्थापना करने के दौरान पीएम मोदी ने कहा था कि इस फंड का उद्देश्य है covid 19 के खिलाफ भारत की लड़ाई को मजबूत करना। इससे गुणवत्तापूर्ण इलाज सुनिश्चित होगा, साथ ही ये कोरोना वायरस को ख़त्म करने के लिए रिसर्च को बढ़ावा देगा। मैं हर क्षेत्र के लोगों से पीएम केयर्स में सहयोग करने की अपील करता हूं। लेकिन आज की ज़मीनी हालत कुछ और है। पूरे देश का हाल क्या है आपको बताते चलें कि PM केयर्स फंड के तहत 202 करोड़ की लागत से देश भर में एक सौ बासठ पीसीए यानी ऑक्सीजन बनाने वाला प्लांट लगाए जाने थे। राज्य सरकारों को केवल इंस्टॉलेशन का पैसा देना था, यहाँ से अस्पताल तक के लिए पाइपलाइन बनाने खर्चा अस्पताल को खुद उठाना था। जी हाँ, साल की शुरुआत में कोविड काफ़ी कम हो चुका था, ऐसे में काम में लापरवाही बरती गई और अभी तक केवल 33 ही प्लांट इंस्टॉल हो चुके हैं। जी हाँ, 33 प्लांट, जो कि कितने स्थापित करने चाहिए थे, एक सौ बासठ आवंटन किए गए थे। जी हाँ, सोचिए पीएम केयर्स फंड में पैसा मार्च में आ जाता है, लेकिन इस पीसीए का आवंटन करने में, प्लांट लगाने में पूरे छः महीने के वक्त लगता है और उस छः महीने के लापरवाही का खामियाजा आज भारतीय जनता भुगत रही है। दोष किसका है, राज्य सरकार का या केंद्र सरकार का? क्योंकि राज्य सरकार का कहना है कि, कि हमारे पास ऑक्सीजन नहीं है, केंद्र सरकार का कहना है कि हमने पीएम केयर्स फंड से राज्यों को प्लांट लगाने के लिए पैसे का आवंटन किया है, लेकिन राज्य सरकार ऑक्सीजन प्लांट लगाने में असफल रही हैं। इनमें से जो प्लांट कहाँ का लगे मैं आपको बताते चलूँ, पाँच मध्य प्रदेश में है, चार हिमाचल प्रदेश में और तीन तीन प्लांट जो हैं चंडीगढ़, गुजरात और उत्तराखंड में है। इसके अलावा दो बिहार, कर्नाटक और तमिलनाडु में है दो दो, और एक एक जो है आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, दिल्ली, हरियाणा, महाराष्ट्र और उत्तर प्रदेश जैसे बड़े शहरों में भी राज्यों में एक ही प्लांट अभी तक फंक्शनल हो पाया है। ठीक है, सच की अगर हम बात करें, 21 अक्टूबर 2020 को केंद्र सरकार ने 14 राज्यों में एक सौ बासठ पीसीए यानी ऑक्सीजन प्लांट लगाने के लिए करीब 202 करोड़ रुपए पीएम केयर्स फंड से आवंटित किए।
अब यहाँ पर ना एक बात पर ध्यान देना बहुत ज़रूरी है कि मार्च के अंत तक केंद्र के पास पीएम केयर्स में पैसे आ चुके थे, लेकिन ऑक्सीजन प्लांट के टेंडर निकालने का और टेंडर निकालने के लिए छः महीने का लंबा इंतज़ार किया गया, ना जाने क्यों। ये सबसे बड़ा प्रश्न होता है, क्योंकि दोस्तों सभी लोगों को पता था कि इस कोरोना महामारी से तभी बचाया जा सकता है जब हमारे पास पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन होंगे, पर्याप्त मात्रा में वेंटिलेटर होंगे, पर्याप्त मात्रा में पीपीई किट होंगे। परंतु फिर भी इतनी बड़ी लापरवाही क्यों की गई और इस लापरवाही का खामियाजा आज पूरा भारत भुगत रहा है। खैर, इन एक सौ बासठ में से सबसे ज़्यादा 14 प्लांट उत्तर प्रदेश में, 10 महाराष्ट्र में, 8 मध्य प्रदेश में और 7-7 प्लांट हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में लगने थे। जो भी जिम्मेदार स्टेक होल्डर थे, अगर इस काम को मुस्तैदी से कर लेते तो आज स्वास्थ्य सेवाओं की हालत इतनी बदतर नहीं होती। लोग सड़कों पर अपना दम नहीं तोड़ रहे होते, लोग हॉस्पिटल्स के बाहर अपना दम नहीं तोड़ रहे होते, लोग टेंपो, ऑटो, बाइक पर अपना दम नहीं तोड़ रहे होते अगर ये लापरवाही नहीं बरती गई होती, अगर ये सारे के सारे प्लॉट जो है वो इंस्टॉल हो पाए होते तो। स्वास्थ्य मंत्रालय की जानकारी के मुताबिक अभी तक केवल 33 प्लांट इंस्टॉल हो पाए हैं। इनमें से भी कितने फंक्शनल हैं ये जानकारी नहीं दी गई है, यानी पारदर्शिता बिल्कुल भी नहीं रखी गई है। दिल्ली जहां ऑक्सीजन का सबसे ज़्यादा संकट सामने आ रहा है, वहां सिर्फ एक प्लांट लगा है, यानी एक प्लांट ही फंक्शनल हो पाया है, बाकी के प्लांट तने खड़े हैं, प्लॉट पर काम के नहीं हैं। स्क्रॉल वेबसाइट के मुताबिक पड़ताल की गई कि 14 राज्यों के ऐसे 60 अस्पतालों में फ़ोन किया गया जहां ऑक्सीजन प्लांट लगाने थे। इन प्रस्तावित ऑक्सीजन यूनिट में से केवल महज 11 इंस्टॉल पाई गई। इनमें से भी 5 ही ऑपरेशनल थी, यानी 5 ही काम कर रही थी, बाकी बस तन कर खड़ी हुई थी, यानी उन्हें ऑपरेटिंग करने वाला भी कोई नहीं था। इस मामले में आरोप प्रत्यारोप लगातार बढ़ गया है। बीजेपी के नेता कांग्रेस पार्टी पर, कांग्रेस नेता बीजेपी और बीजेपी नेता आम आदमी पार्टी, आम आदमी पर बीजेपी पार्टी, आरोप और प्रत्यारोप का दौर चल रहा है। मैं कहता हूँ आरोप अगर प्रत्यारोप से देश की जनता का भला होता तो आरोप और प्रत्यारोप कीजिए, लेकिन आरोप और प्रत्यारोप से आप अपनी जिम्मेदारियों से नहीं भाग सकते, क्योंकि जनता सरकार को चुनती किस लिए? ताकि सरकार जनता की सुविधा प्रदान कर सके, उनकी आवश्यकताओं की पूर्ति कर सके, उन्हें हर समस्याओं से निजात दिला सके। परंतु क्या हमारी चुनी हुई सरकारें ऐसा कर पाने में सक्षम हैं? अगर ऐसा नहीं है तो ऐसी सरकारों को, सभी सरकारों को तुरंत इस्तीफा दे देना चाहिए जिम्मेदारी लेते हुए।
सच है कि सबसे ज़्यादा प्लांट तो यूपी के नाम पर लौट हुए थे, जहां भाजपा की सरकार है, फिर भी वहां भी एक ही प्लांट क्यों लगा? इसका जवाब तो दूर, जिक्र तक बातों में नहीं आ रहा है। अगर राज्य सरकारों की गलती है तो ना तो दिल्ली सरकार और ना ही यूपी की सरकार जवाबदेही से मुक्त हो सकती हैं, जवाब तो देना बनता है। इसके अलावा अगर हम वेंटिलेटर्स की बात करें तो PM केयर्स फंड से बीते साल करीब तेईस सौ करोड़ रुपए वेंटिलेटर्स खरीदने के लिए दिए गए थे। अट्ठावन हज़ार से अधिक मेड इन इंडिया वेंटिलेटर्स के लिए पैसा दिया गया, लेकिन बीबीसी की रिपोर्ट के मुताबिक करीब तीस हज़ार ही खरीदे गए। इनमें से भी लगातार वेंटिलेटर्स ख़राब होने की शिकायत आती रहती है। अभी भी वेंटिलेटर बेड की लगातार किल्लत बनी रहती है और बनी हुई है, जिसकी वजह से लाखों की संख्या में लोग अपना दम तोड़ रहे हैं। लोग, पूरा देश मरघट की तरह बना हुआ है, जहां देखो वहां लाशें लाशें, पूरे देश में, पूरे भारत देश में त्राहिमाम त्राहिमाम मचा हुआ है। परंतु ये देश के नेता आपस में प्रत्यारोप आरोप लगाने में जुटे हुए हैं। यहाँ पर बड़े-बड़े आयोजन तो बहुत आसानी से किए जा सकते हैं क्योंकि उसमें सरकार का पैसा लगा हुआ है। दिल्ली जैसे शहर में जहाँ हज़ारों लाखों की संख्या में कोरोना वायरस के शिकार हो रहे हैं लोग, लेकिन वहीं पर IPL बड़ी धूमधाम से और सुसज्जित तरीके से किया जा रहा है। IPL को समाप्त भी किया जा सकता है, रोका भी जा सकता है, टाला भी जा सकता है, लेकिन नहीं। क्यों? क्योंकि इसमें सरकार का पैसा लगा हुआ है। मैं नाम तो लेने नहीं चाहता, लेकिन आप समझ सकते हैं कि IPL में किस किस का पैसा लगा हुआ है। यानी जहां सरकार का पैसा लगा हुआ है, चाहे वो चुनाव हो, चाहे ऐसे IPL से बड़े आयोजन, वो आसानी से हो सकते हैं, लेकिन आम आदमी अपनी दुकान, अपनी रोजी रोटी को नहीं चला सकता। क्यों? क्योंकि उससे कोरोना फैलने का डर है। परंतु सरकार के कार्यक्रमों से कोई कोरोना नहीं फैलता, ये सच है लेकिन कड़वा है। मैं यहाँ पर आपको बायस होने के नहीं बोल रहा हूँ, ये आपको सोचने का, आपको सोचने की ज़रूरत है कि आखिर क्या हमारी सरकारें आम नागरिकों के साथ अच्छा व्यवहार कर रही हैं या नहीं कर रही हैं। सेंट्रल मेडिकल सर्विस सोसाइटी का ही काम होता है टेंडर निकालना, बोली लगवाना, वेंडर सेलेक्ट करना और काम करवाना। फिर ये सब समय से क्यों नहीं हुआ? वेंडर निकालने में छः महीने की देरी क्यों? अक्टूबर में जाकर ऐलान और राशि का आवंटन क्यों? फिर कॉन्ट्रैक्ट देते देते दिसंबर आ गया। कंपनियों से कहा गया कि 45 दिन में काम पूरा कर दें, यानी प्लॉट इंस्टॉल कर दें, लेकिन ये काम अब तक पूरे नहीं हो पाए हैं। तो क्या इसके लिए जिम्मेदार कौन है? सरकार जिम्मेदार है, कंपनी जिम्मेदार है, प्रशासन जिम्मेदार है, या हमारे नौकरशाही जिम्मेदार है? सरकारें बस आंकड़े गिनाते हैं, नंबर्स गिनाते हैं, 202 करोड़, 2300 करोड़, एक सौ बासठ प्लांट, लेकिन ये सब ज़मीन पर हैं नहीं, कहाँ पर हैं? यही सबसे बड़ा सवाल है। दोस्तों, ये प्रश्न आपको अपने आप से पूछना है कि क्या सरकार सरकार होने का फ़र्ज़ निभा पा रही हैं या सरकार केवल चुनावी वादे और चुनाव में उलझी हुई हैं? क्योंकि जब हमें इस महामारी से निपटना था तब सरकारों द्वारा केवल चुनाव पर फोकस किया गया, बड़े-बड़े आयोजन से फोकस किया गया। जब ये महामारी अपना विकराल रूप धारण कर रही है फिर भी सरकार सिर्फ अपने ही उद्देश्यों को पूरा कर रही है, जनता का ख्याल कोई भी नहीं कर रहा है। तो जनता आखिर जाए तो जाए कहाँ? क्या जनता की जान इतनी सस्ती हो चुकी है? क्या ये खादी कुर्ते पहनने वाले नेता अपने उद्देश्य को पूरा करने के लिए जनता की इसी प्रकार से बलि चलाते रहेंगे? हमें जागरूक होना होगा। इसलिए एक लोकतांत्रिक देश तभी स्वतंत्र और सहिष्णु रह सकता है जब वहाँ की जनता जागरूक होगी, नहीं तो लोकतंत्र को अधिनायक तंत्र बनने में देर नहीं लगती। धन्यवाद, आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। चैनल को लाइक कर दें, शेयर कर दें और वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।